Cancer के मरीजों को अब जांच और इलाज के लिए महंगे निजी अस्पतालों पर निर्भर नहीं रहना पड़ेगा, क्योंकि लखनऊ शहर का कल्याण सिंह कैंसर संस्थान में शुरू होने जा रहा है एडवांस लैब, जिसके जरिए उनकी पहले स्टेज पर ही जांच हो सकेगी।
इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है, हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं डीएम और एमसीएच का, और 1 जनवरी से पोस्ट डॉक्टरल सर्टिफिकेट कोर्स और पीडीएफ भी हम लोग इसमें स्टार्ट करने जा रहे हैं। जहाँ तक रिसर्च की बात है, तीसरा जो कंपोनेंट होता है रिसर्च, तो उसमें हमने यहाँ की ग्रांट बढ़ाई है। इंट्राम्यूरल प्रोजेक्ट हैं तो 18 नए प्रोजेक्ट्स हमने स्टार्ट कराए हैं और हर प्रोजेक्ट में हमने 5 लाख रुपए की ग्रांट दी है। इसके अलावा जो बड़ी ग्रांट होती हैं 50 लाख, 60 लाख, 70 लाख की, वो एक्स्ट्रा म्यूरल ग्रांट कहते हैं, जैसे आईसीएमआर, डीबीटी से, वो भी यहाँ पर आई है। तो ये मैं आपको बताऊंगा। इसके अलावा कि पेशेंट्स यहाँ पे आने लगे हैं तो हमने साइनेजेस लगवाए हैं कि कैंसर संस्थान कौन से रास्ते से कितनी देर में और कितने किलोमीटर दूर है। और इसके अलावा हमने और भी है कि बस स्टॉप भी हमने यहाँ पर करा है और इक्विपमेंट्स यहाँ पे लगे ही जा रहे हैं और नया इक्विपमेंट इस समय हमारा ही है जो कि लगने जा रहा है। तो ये अभी तक हमने किए हैं और हम आगे आने वाले सालों में, दूसरा क्वेश्चन आपका ये था, उसमें बताएंगे कि हम बेड की संख्या बढ़ाने जा रहे हैं। अभी तक हमारे जी प्लस फाइव तक थे, 200 बेड उसमें थे, और अब है जी प्लस नाइन ग्राउंड यानी कि 9 फ्लोर ऊपर, इसमें 339 बेड्स आएंगे। और ये जितना भी है जो हम एडमिट करने की जो क्षमता है वो इसमें बढ़ जाएगी। और इसके अलावा हम जो हैं कैंसर जो है अर्ली डिटेक्शन, और डिटेक्शन होता है तो उसकी प्रोग्नोसिस, उसका ट्रीटमेंट कैसे होना चाहिए, वो मॉलिक्यूलर टेस्ट पे डिपेंड करता है। और हमारे यहाँ जो है एडवांस मॉलिक्यूलर डायग्नोस्टिक लैब आ रही है और वो चालू हो जाएगी जनवरी फरवरी 2024 तक हो जाएगी। इसके लिए अलावा मैंने आपको पहले भी बताया था और बताने जा रहा हूँ, अगले साल से डीएम, एमसीएच और पीएचडी कोर्सेज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। जैसे कि हमारे सर्जिकल ऑन्कोलॉजी है उसमें एमसीएच हो जाएगी और जो मेडिकल ऑन्कोलॉजी है उसमें डीएम स्टार्ट हो जाएगा। तो जहाँ तक प्रोग्रेस की बात है, मेरे को लगता है कि संस्थान ने काफ़ी प्रोग्रेस करी है और आने वाले भविष्य में भी बहुत प्रोग्रेस होगी हर दिशा में।
आ, सर, डॉक्टर्स की भी संख्या कुछ बढ़ाने पे आपकी कोई प्लानिंग है क्या?
डॉक्टर इस समय हमारे यहाँ 27 डॉक्टर हैं इस समय जो फैकल्टी है। हमें 97 फैकल्टी की और मंजूरी आई है। इसी हफ्ते में उसका एडवर्टाइजमेंट निकलने वाला है। आने वाले 2-3 महीने में 97 में जितने भी हो सकेंगे अधिकतम पद को हमने भर लिया जाएगा।
मैं लखनऊ से अंजलि सिंह राजपूत, News18।